हथौड़ा और चाबी। शहर की तंग गलियों के बीच एक पुराने ताले की दुकान थी। लोग वहाँ से ताला चाबी खरीदते और लोग वहाँ से ताला चाबी खरीदते और कभी-कभी ताले और कभी-कभी चाबी खोने पर डुप्लीकेट चाबी बनवाने भी आते। ताले वाले की दुकान में एक भारी भरकम हथौड़ा भी था जो कभी-कभार ताले तोड़ने के काम आता था। हथौड़ा अक्सर सोचा करता था कि आखिर इन छोटी-छोटी चाबियों में कौन सी खूबी है जो इतने मजबूत तालों को भी चुटकियों में खोल देती हैं, जबकि मुझे इसके लिए कितने प्रहार करने पड़ते हैं। एक दिन उससे रहा नहीं गया और दुकान बंद होने के बाद उसने एक नन्ही चाबी से पूछा, बहन ये बताओ कि आखिर तुम्हारे अंदर ऐसी कौन सी शक्ति है जो तुम इतने जिद्दी तालों को भी बड़ी आसानी से खोल देती हो, जबकि मैं इतना बलशाली होते हुए भी ऐसा नहीं कर पाता। चाबी मुस्कुराई और बोली, दरअसल तुम तालों को खोलने के लिए बल का प्रयोग करते हो, उनके ऊपर प्रहार करते हो और ऐसा करने से ताला खुलता नहीं, टूटता था। और ऐसा करने से ताला खुलता नहीं है, टूट जाता है, जबकि मैं ताले को बिल्कुल भी चोट नहीं पहुंचाती, बल्कि मैं तो उसके मन में उतरकर उसके हृदय को स्पर्श करती हूँ और उसके दिल में अपनी जगह बनाती हूँ। इसके बाद जैसे ही मैं उससे खोलने का निवेदन करती हूँ, वह फौरन खुल जाता है। दोस्तों, मनुष्य जीवन में भी कुछ ऐसा ही होता है। यदि हम किसी को सचमुच जीतना चाहते हैं, अपना बनाना चाहते हैं, तो हमें उस व्यक्ति के हृदय में उतरना होगा। जोर जबरदस्त जोर जबरदस्ती या फोर्सिबली किसी से कोई काम करवाना संभव ही नहीं है। जोर जबरदस्ती या फोर्सिबली किसी से कोई काम करवाना तो संभव है, पर इस तरह से हम ताले को खोलते नहीं बल्कि उसे तोड़ देते हैं, यानी उस व्यक्ति की उपयोगिता को नष्ट कर देते हैं। जबकि प्रेम पूर्वक किसी का दिल जीतकर हम सदा के लिए उसे अपना मित्र बना लेते हैं और उसकी उपयोगिता को कई गुना बढ़ा देते हैं। इस बात को हमेशा याद रखिए कि हर चीज़ जो बल से प्राप्त की जा सकती है उसे प्रेम से भी पाया जा सकता है, लेकिन हर चीज़ जिसे लेकिन हर एक जिसे प्रेम से पाया जा सकता है उसे बल लेकिन हर चीज़ जिसे प्रेम से पाया जा सकता है उसे बल से प्राप्त नहीं किया जा सकता। धन्यवाद।